दोस्तों नमस्ते, मैं SOMNATH HANSDA। आज इंडिया का अंदर वेस्ट बंगाल में जैसे परिवेश सुरक्षा, उड़ीसा में जो परिवेश को सुरक्षा के लिए, परिवेश दूषण से इंसान को जीने के लिए जो हवा ऑक्सीजन को बहुत ही ज़रूरी है। ऑक्सीजन नहीं मिलने से तीन मिनट तक इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता है। पानी दो तीन दिन तक नहीं पीने से रह सकता है और खाना दस बीस दिन तक नहीं खाने से रह सकता है, लेकिन ऑक्सीजन तीन मिनट नहीं रह सकता है इंसान। इसी को बचाने के लिए, प्रकृति प्रकृति को बचाने के लिए आदिवासी संथाली जाति इंडिया का हर स्टेट में थोड़ा बहुत है, वो लोग प्रकृति प्रकृति को बचाने के लिए ऐसे कि मंत्रिमंडल से, प्रशासन से अपील करता है, रिक्वेस्ट करता है, लेकिन वो लोग को उद्वास्तु करके वहाँ से हटा के फैक्ट्री लगाता है। और ऐसे ऐसे तरीके से आदिवासियों को भगाता है। अभी जो इंडिया का अंदर ऐसे आदिवासी इतना अंग्रेज का साथ भी ज़मीन के लिए रिक्वेस्ट किया था, उसी लिए C N P T S P T act लिख के गया था, माने संथाल परगना एक्ट सी एन पी टी। लेकिन इसी को अभी इंडिया में ज़्यादा तरफ नहीं मान रहा। जब पता लगेगा जो लद्दाख जैसे एरिया में चाइना कब्जा करके रखा, वहाँ अभी आदिवासी उस एरिया को कब्जा करके नहीं रखा था बोल के इंडिया गवर्नमेंट भी अभी उसी को ले नहीं पा रहा। उसका बाद पीओके पाकिस्तान कब्जा करके रखा, वो भी आदिवासियों ने उसी एरिया को कब्जा करके नहीं रखा था बोल के वो भी पाकिस्तान का हाथ में चला गया। ऐसे ही इंडिया का हर स्टेट में, वेस्ट बंगाल में जैसे ठुड़गा पर नाम पे, उड़ीसा में कोई ए, दूसरा कोई फैक्ट्री का नाम पे, कंपनी का नाम पे कर रहा। ये भी आदिवासियों का ये रिक्वेस्ट, ये लोग को भगा के, ये लोग को विस्थापित करके ऐसे कर रहा। लास्ट में इस एरिया को भी कोई तो किसी अमेरिका का हाथ में चला जाएगा, ना तो इंग्लैंड का हाथ में चला जाएगा, नहीं तो और कोई देश का हाथ में चला जाएगा। ऐसे लास्ट में इंडिया को उस एरिया को भी हाथ छाड़ा करना पड़ेगा। ताते कंपनी का नाम पे अंग्रेज जब इंडिया में ईस्ट इंडिया नाम पे आया था, सिर्फ एक टेंट बैठाने के लिए जगह मांगा था, उसी से पूरा इंडिया को 200 साल राज किया था। तब ऐसे ही आदिवासियों ने प्रकृति को, जमी को, ऐसे तो कोई इंडिया में इतना सेना है तो भी लद्दाख जैसे एरिया को चाइना से नहीं ले पा रहा। उसका बाद पीओके जैसे एरिया को इतना सेना से भी ले नहीं पा रहा। लेकिन इन आदिवासियों को ऐसे करके हटाने से उस एरिया से, उस एरिया को दूसरा कोई कब्जा करने के लिए प्रेरित प्रेरित होगा। इसीलिए मैं SOMNATH HANSDA दुनिया का हर इंसान बुद्धिजीवियों को बहुत रिक्वेस्ट स्वरूप बता रहा हूँ, ये जो प्रकल्प का नाम पे आदिवासियों को हटा रहा, इसका मतलब आदिवासी जो जमीन को अच्छा तरीके से रख रहा, प्रकृति को बचा रहा, लेकिन ये भी गलत तरीके से ऐसे कि संविधान में लिखा हुआ तो भी उस कानून को भी उल्लंघन करके कोई कर रहा, ये चाहे कोई ऐसे आदमी का हिसाब अंदर से ये दिमाग आ रहा हो तो मानसिक संतुलनहीन इंसान ही ऐसे शायद कर रहा, इसलिए उसको पहचानना चाहिए। नहीं तो इंडिया में लास्ट में ऐसे एरिया भी लास्ट और कोई देश विदेश का हाथ में पड़ जाए तो बाद में इंडिया का अंदर भी बहुत देश बन जाएगा, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा इंडिया का। इसीलिए मैं सभी को रिक्वेस्ट करते हुए ये बात को ख़त्म करता हूँ। नमस्ते सभी को।